ये आदमी अनपढ़ होता है, लेकिन एक रात उसके साथ कुछ ऐसा होता है जिसके बाद उसकी ज़िंदगी ही बदल जाती है। तो कहानी की शुरुआत में हम जॉर्ज मेली नाम के एक आदमी को देखते हैं, जो कि एक कार रिपेयरमैन है, और यहाँ पर आज उसका एक दोस्त जिसका नाम नीट पॉप होता है, वो उससे मिलने आता है और नीट जॉर्ज को कुछ सोलार पैनल देता है अपने घर को बेहतर बनाने के लिए, क्योंकि आज उसका जन्मदिन है। बाद में हम जॉर्ज को उसकी रिपेयर शॉप पर देखते हैं, जहाँ पर उसके दो एम्प्लॉय टीट और बिंच जॉर्ज की दुकान पर काम करते हैं और यहाँ पर वो जॉर्ज की स्पेनिश लैंग्वेज सीखने में मदद कर रहे होते हैं, क्योंकि जॉर्ज को पढ़ना लिखना नहीं आता। और थोड़ी देर बाद लेस पेनाम नाम की महिला जॉर्ज की दुकान पर आती है और जॉर्ज से मिलती है और जॉर्ज लेस की कुछ कुर्सियां बेचने में उसकी मदद करता है और उसे अपने बर्थडे पार्टी में आने के लिए कहता है, लेकिन लेस उसकी पार्टी में आने से मना कर देती है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि शहर के डॉक्टर जॉर्ज को अपने अंदाज में बर्थडे विश करते हैं, जिसके बाद जॉर्ज एक बार फिर से लेस को पार्टी में आने के लिए पूछता है, लेकिन लेस वापस से मना कर देती है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि रात को डॉक्टर और शहर के बाकी सब जॉर्ज का बर्थडे मना रहे होते हैं और यहाँ पर डॉक्टर जॉर्ज को एक चेस बोर्ड गिफ्ट में देते हैं और दोनों वहीं पर चेस खेलने लग जाते हैं। अब पार्टी के दौरान जॉर्ज बाहर जाता है और आसमान में एक अजीब सी रोशनी दिखता है और वो रोशनी बढ़ती जा रही होती है और आखिर में जॉर्ज उसे देखकर बेहोश हो जाता है। और जब जॉर्ज होश में आता है वो रोशनी गायब हो जाती है, जिसके बाद वो जल्दी से पार्टी में लौट कर आता है और सबसे पूछने लगता है कि क्या किसी ने उस रोशनी को देखा, लेकिन किसी को भी कुछ नहीं मालूम चलता और ना ही किसी ने देखा था। और जॉर्ज अपने दोस्तों को उसने जो देखा वो बताने की कोशिश करता है, जबकि उसका चेस गेम डॉक्टर के साथ जारी था। अब उसके दोस्तों को लगता है कि जॉर्ज का दिमाग अभी ठीक हालत में नहीं है, लेकिन आखिर में सभी देखते हैं कि जॉर्ज ने डॉक्टर के खिलाफ चेस गेम जीत लिया था और सब काफी हैरान हो जाते हैं। अब जॉर्ज घर जाता है और सोने की कोशिश करता है, लेकिन उसे अचानक काफी अजीब सा लगता है, जिस वजह से वो नीट को कॉल करता है, लेकिन उसका दोस्त नीट फोन को कट कर देता है। जिसके बाद जॉर्ज अपने बगीचे में जाता है और एक खरगोश को पकड़ लेता है। अब अगले दिन उसकी दुकान पर एक आदमी रोजर अपनी गाड़ी लेने आया होता है, लेकिन भुगतान के लिए उसके पास पैसे नहीं होते हैं। तब जॉर्ज रोजर को समझाता है कि कैसे उसे उसकी गाड़ी वापस मिल सकती है और यहाँ पर जॉर्ज स्पेनिश में बोल रहा होता है, जिसे सुनकर उसके यहाँ काम कर रहे एम्प्लॉय टीटो और बेंस काफी हैरान हो जाते हैं। उसके बाद काम करते वक्त वो अनजाने में अपनी पावर का इस्तेमाल करता है और बाद में वो लेस के बच्चों को एलन और ग्लोरी को ट्रक में अकेला देखता है। अब लेस आती है और जल्दी से सैन फ्रांसिस्को निकलने के लिए तैयार हो जाती है और वो जॉर्ज को उसे यूएफओ दिख गया क्या ये कहकर उसका मजाक उड़ाती है। अब वहाँ के बार में जॉर्ज डॉक्टर को एक बार फिर से चेस में हरा देता है और यहाँ पर जॉर्ज अपनी नई शक्तियों के बारे में अपने दोस्तों को समझाने की कोशिश करता है कि वो एक दिन में चार किताबें खत्म कर देता है और उसका दिमाग काफी सारे आइडियाज को जनरेट कर रहा है और वो यहाँ पर ठीक से किसी को कुछ भी समझा नहीं पा रहा होता है क्योंकि उसके अंदर बहुत ज्यादा नॉलेज आ चुकी होती है, जिस वजह से डॉक्टर उसे चेकअप के लिए बुलाता है। लेकिन घर पे हम देखते हैं कि जॉर्ज नेट के दिए हुए सोलार पैनल्स घर पे इंस्टॉल कर देता है, जिसके बाद वो काफी सारी किताबें पढ़ने लगता है और वो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को अपने अंदर एब्जॉर्व कर रहा होता है, जिसके बाद वो कई सारे एक्सपेरिमेंट भी करता है। और एक रात जॉर्ज नेट के घर में जाता है और यहाँ पर हम नेट को देखते हैं कि एक्चुअल में शहर में एक रेडियो प्रोग्राम चलाता है और तभी वो अपने रेडियो प्रोग्राम पर कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनता है, लेकिन उन आवाज़ों को सुनकर जॉर्ज उसे कहता है कि रुको, कि ये आवाज़ें किसी तरीके के कोड्स है जो कि कुछ मैसेज देना चाहते हैं, और वो उन कोड्स को लिखने लगता है। और यहाँ पर नीट उसे समझाता है कि ऐसा करना ठीक नहीं होगा, लेकिन जॉर्ज क्यूरियोसिटी के चलते उन कोड्स को डिकोड करने लगता है और उस मैसेज को डिकोड करके वो नेट से उन्हें वापस भेजने को कहता है, जिसके बाद नेट भी वैसा ही करता है। और यहाँ पर जॉर्ज नेट को अपनी नॉलेज की जानकारियों के बारे में बताता है, लेकिन नेट को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता। और अब उस रात हम जॉर्ज को देखते हैं कि पूरी रात मैथ्स के बारे में पढ़ रहा होता है, जिसके आखिर में वो समझ जाता है कि उसके पास टेलीकिनेसिस की शक्ति है। और अब यहाँ पर जॉर्ज यह जानकर उसके पास टेलीकिनेसिस की पावर है, वो आसमान में देखने लगता है। अब अगले दिन जॉर्ज डॉक्टर के ऑफिस में अपने चेकअप के लिए आता है, जहाँ पर जॉर्ज अपनी नई शक्तियों के बारे में डॉक्टर को बताता है और डॉक्टर उसकी शक्तियों को देखकर काफी ज्यादा चौंक जाते हैं। जिसके बाद डॉक्टर ये वादा करते हैं कि वो जॉर्ज की नई शक्तियों का कारण पता करके ही रहेंगे। अब यहाँ पर जॉर्ज अपनी शॉप पर वापस आता है, जहाँ पर वो टीटो और बीन्स को अपनी एक गाड़ी दिखाता है जो कि उसने खुद बनाई होती है। तभी वहाँ पर लेस आती है और वो कुर्सियाँ लाई होती है और यहाँ पर जॉर्ज उसे कुछ सब्जियाँ दिखाता है और वो आज उससे काफी मैच्योर तरीके से बात कर रहा होता है और उन दोनों के बीच यहाँ पर एक ऑकवर्ड सी मूवमेंट बन जाती है। और यहाँ पर जॉर्ज उसे कुछ टमाटर देने जा रहा होता है, लेकिन लेस शर्मा कर वहाँ से भाग जाती है। और यहाँ पर दोपहर के टाइम पे जॉर्ज अपनी गाड़ी को ड्राइव करते हुए जा रहा होता है, तभी वो बीच रास्ते में ग्लोरी और एलन को देखता है और वो उन्हें घर पे छोड़ने का ऑफर करता है और वो दोनों भी मान जाते हैं। लेकिन जॉर्ज बीच रास्ते में रुकता है और उन बच्चों को अलग अलग तरीके के फूल देता है और वो उन बच्चों के साथ एक छोटा सा गुच्छा भी बना लेता है लेस के लिए। और लेस के घर पहुंचने पर जॉर्ज उसे टमाटर और फूल दे देता है, जिसके बाद वो दोनों ही बाहर जाते हैं, जहाँ पर लेस अपने रिलेशनशिप के बारे में जॉर्ज को बताती है और वहाँ पर वो जॉर्ज हवा में कुछ महसूस कर पाता है और यहाँ पर वो लेस के फोन को उठाता है और एक कॉल लगाता है, यह बताने के लिए कि अभी अभी उसे अर्थक्वेक जैसा महसूस हो रहा है और अभी यहाँ पर किसी तरीके के अर्थक्वेक आ सकता है, लेकिन यहाँ पर उसकी बात को इग्नोर कर दिया जाता है। और इसके बाद हम उसे लेस और उसकी फैमिली के साथ डिनर करते हुए देखते हैं, जहाँ पर जॉर्ज लेस के डिनर के लिए उसे कॉम्प्लीमेंट करता है और डिनर के बाद लेस और जॉर्ज एक दूसरे को ऑकवर्ड गुड बाय कहते हैं। और यहाँ पर जब लेस और बच्चे अपने डिशेस को धोने जा रहे होते हैं, तभी वहाँ पर एक अर्थक्वेक आ जाता है और वो समझ जाते हैं कि जॉर्ज सच बोल रहा था। और यहाँ पर जब जॉर्ज अपने घर पहुँचता है, लेस भी वहाँ पर आ गई होती है और उसे सब कुछ सच सच पूछती है कि आखिर उसे अर्थक्वेक के बारे में कैसे पता चला। और तब वो वहाँ पर जॉर्ज के घर में वो सारी चेयर्स देखती है जो कि वो जॉर्ज को बेचने के लिए दे जाती थी, लेकिन उनमें से एक भी चेयर नहीं बिकी थी और जॉर्ज ने उन सभी को अपने घर पर रख लिया था। ये कहकर कि वो सारी बिक गई है। वो इनडायरेक्टली काफ़ी समय से लेस की मदद कर रहा था। अब ये देखकर लेस उसे झूठा कहकर वहाँ से चली जाती है और अब अगले दिन हम जॉर्ज को नेट के साथ देखते हैं और वहाँ पर वो नेट को अपनी टेलीकिनेसिस पावर दिखाता है, जिसे देखकर नेट को झटका लग जाता है। अब इसकी दूसरी तरफ़ हम डॉक्टर को देखते हैं जो कि एक इमरजेंसी में काम कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पर उसे पेशेंट की लैंग्वेज समझ नहीं आ रही होती है और इसीलिए वो एक औरत को जल्दी से जॉर्ज को बुलाने के लिए कहता है। और यहाँ पर हम जॉर्ज को उसके घर पर देखते हैं, जहाँ पर नीट भी उसकी गार्डनिंग में मदद कर रहा होता है, जहाँ पर जॉर्ज ने एक नए तरीके का फर्टिलाइज़र बनाया होता है, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा होता है। और उस फर्टिलाइज़र को देखे तो नीट भी कहता है, ये तो कमाल की चीज़ बनाई है तुमने। और अब थोड़ी देर बाद ही जॉर्ज के घर पर प्रोफेसर रेनॉल्ड आते हैं और वो जॉर्ज से पूछते हैं कि उसे पिछले दिन अर्थक्वेक के बारे में कैसे पता चला। और यहाँ पर प्रोफेसर रेनॉल्ड अपनी यूनिवर्सिटी के में एक इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं, जिसे कि जॉर्ज एक्सेप्ट कर लेता है। जिसके बाद जॉर्ज प्रोफेसर को अपने कुछ एक्सपेरिमेंट दिखाता है, जिस पर वो काफ़ी समय से काम कर रहा था। और वो यहाँ पर प्रोफेसर से पूछता है कि वो यूनिवर्सिटी के बाकी सारे प्रोफेसर से भी बात करना चाहता है, लेकिन उन दोनों को डिस्कशन बीच में ही रुक जाती है, क्योंकि जॉर्ज के घर पर टीटो पहुँचता है डॉक्टर का मैसेज लेकर, और वो जॉर्ज से डॉक्टर के पास चलने को कहता है। और हम देखते हैं कि बीच रास्ते में ही जॉर्ज पोर्चुगीज लैंग्वेज को पूरा सीख जाता है, और ये देखकर तो प्रोफेसर भी सदमे में आ जाते हैं कि एक इंसान इतनी जल्दी कैसे कुछ सीख सकता है। और अब डॉक्टर के पास पहुँचने पर जॉर्ज पेशेंट से बड़े ही आराम से पोर्चुगीज में बात करने लगता है। तब यहाँ पर उस पेशेंट से पता चलता है कि उन्हें एक लड़के को खोजना है, उसकी जान खतरे में है, और उस पेशेंट से बात करते समय उस बच्चे की इन्फॉर्मेशन पता कर लेता है और उसे इस तरीके से बात करता देख सभी के सभी हैरान हो जाते हैं। जिसके बाद वो सभी उस बच्चे की खोज में निकल जाते हैं और यहाँ पर जॉर्ज भी उस बच्चे को खोज रहा होता है, लेकिन तभी उसके पेट में काफ़ी तेज दर्द होता है और वो वहीं पर गिर जाता है। लेकिन वो उसी हालत में अपनी टेलीकिनेसिस की पावर से वो उस अल्बर्ट नाम के बच्चे को बचा लेता है। और अब ये देखकर वो प्रोफेसर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और जॉर्ज को अपनी यूनिवर्सिटी में आने को बोलते हैं, जहाँ पर वो जॉर्ज को सभी प्रोफेसर से मिलवाएँगे। अब बाद में जॉर्ज अल्बर्टो की माँ एला से मिलता है और वो जॉर्ज को गले लगा लेती है, उसे थैंक यू बोलती है। अब उस रात जॉर्ज नीट से कहता है, एला उसके घर में एक हाउस कीपर की तरह काम करेगी। जिसके बाद जॉर्ज नीट को पोर्चुगीज भाषा सिखाता है और बाद में लोग जॉर्ज के आसपास हो रही घटनाओं के बारे में पूछ रहे होते हैं और वो उसके ऊपर काफ़ी सारे सवाल उठा रहे होते हैं, जिसे सुनकर जॉर्ज वहाँ से दूर चला जाता है। जिसके बाद वो अगली सुबह लेस से मिलने जाता है और उससे माफ़ी माँगता है उन चेयर्स के बारे में झूठ बोलने के लिए जो कि उसने उसके घर पर देखी थी। और यहाँ पर वो उसे इनवाइट करता है अपने साथ यूनिवर्सिटी चलने के लिए, जहाँ पर लेस भी उसकी बात मान जाती है। और यहाँ पर नीट के घर पे एला पहुँचती है अपनी नई जॉब के लिए और तब यहाँ पर नीट भी कुछ पोर्चुगीज में बात करता है, जो कि उसने जॉर्ज से सीखी थी और उसकी पोर्चुगीज सुनकर एला स्माइल करती है और वहाँ से चली जाती है। अब इसकी दूसरी तरफ़ जब जॉर्ज घर पर पहुँचता है तो वो देखता है कि कुछ एफबीआई एजेंट उसके घर पर आए होते हैं और वहाँ पर एजेंट जैक अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है और उसे मैसेज के बारे में पूछता है, जो कि जॉर्ज ने मिलिट्री को भेजा था। और तब यहाँ पर वो जॉर्ज को पकड़ लेते हैं और उसे ज़बरदस्ती बाकी सारे कोर्स को भी मिलिट्री के सामने डिकोड करने को कहते हैं। और कुछ पूछताछ करने के बाद एजेंट जैक जॉर्ज का टेस्ट लेना चाहते थे कि आखिर उसका दिमाग क्या कर सकता है और उसका टेस्ट डॉक्टर बॉब ले रहे होते हैं। लेकिन जॉर्ज अपनी इंटेलिजेंस से डॉक्टर बॉब को भी कंफ्यूज कर देता है और खासकर अपनी टेलीकिनेसिस की पावर दिखाकर वो उन्हें शॉक कर देता है। और तब वहाँ पर एक एजेंट जैक जॉर्ज से मिलने आते हैं और उसे एफबीआई को ज्वाइन करने के लिए कहते हैं। लेकिन यहाँ पर जॉर्ज अपने घर जाने के लिए कहता है। लेकिन एजेंट जैक उसे कहते हैं कि गवर्नमेंट नहीं चाहती कि जॉर्ज उनके हाथ से बाहर निकल जाए। उसकी दूसरी तरफ़ हम यूनिवर्सिटी में एजेंट टेट को देखते हैं, जो कि प्रोफेसर रेनॉल्ड से ये बात कर रहे होते हैं कि, कि जॉर्ज को किसी भी प्रोफेसर से मिलने नहीं दिया जाएगा। और अब उस रात को जॉर्ज लेस के घर जाता है और उसके साथ एफबीआई के साथ जो भी घटनाएँ हुई थी उन सभी को बताता है। और यहाँ पर लेस उसे कहती है कि अब उसे जॉर्ज से डर लग रहा है। और यहाँ पर वो दोनों ही इस बात पर एग्री करते हैं कि जॉर्ज को लेस की फैमिली से दूर रहना चाहिए। और अब बार में जॉर्ज नेट से माफ़ी माँगता है क्योंकि उसकी ही वजह से उसके घर पर एफबीआई ने छापा मार दिया था। जिसके बाद जॉर्ज काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है उसकी नई पावर्स की वजह से, क्योंकि इन पावर्स की वजह से उसके दोस्तों को काफ़ी कुछ सहना पड़ रहा था और वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चिल्लाने लगता है कि आखिर ना ही वो रोशनी उसे दिखाई देती और ना ही उसके साथ ये सब होता और उसका वहाँ पर गुस्सा बढ़ता ही जा रहा था और वो गुस्से में गलती से एक खिड़की को तोड़ देता है, जिसकी वजह से उसके सारे दोस्त डर जाते हैं। अब अगले दिन टीटो जॉर्ज से कहता है कि बेंस ने उसकी दुकान की नौकरी छोड़ दी है और टीटो उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वो वहाँ पर डॉक्टर आ जाते हैं और डॉक्टर जॉर्ज के लिए काफ़ी परेशान हो रहे होते हैं, क्योंकि शहर में उसके खिलाफ काफ़ी सारी बातें हो रही थी। अब इसके बाद हम जॉर्ज को उसके गार्डन में काम करते हुए देखते हैं और तभी वो बीच में ही रुक जाता है और अचानक से पेड़ों की आवाज़ सुनने लगता है। और अब इसकी दूसरी तरफ़ लेस के बच्चों को देखते हैं, जो कि एक कांच का टुकड़ा लेकर लेस को दिखाते हैं और उसे कहते हैं कि ये वही कांच का टुकड़ा है जिसे कि जॉर्ज ने तोड़ा था। और यहाँ पर उसकी बेटी लेस को बताती है कि टाउन में जॉर्ज के खिलाफ काफ़ी अजीबो गरीब बातें हो रही है, लेकिन लेस उन्हें इन सब पर विश्वास करने से मना कर देती है। अब इसके बाद लेस जॉर्ज से मिलने जाती है और वो इस बारे में जॉर्ज को बताती है, जहाँ पर जॉर्ज उसे कहता है कि वो नहीं चाहता कि लोग उससे डरे और वो अपनी शक्तियों का सही इस्तेमाल करना चाहता है और वो अपनी नॉलेज को अच्छे से किसी को देना चाहता है। तब यहाँ पर लेस जॉर्ज को एक हेयर कट देती है और वो कुछ पल साथ में ही गुजारते हैं, जिसके बाद लेस वहाँ से चली जाती है। और अब कुछ दिनों बाद हम मेले में जॉर्ज को देखते हैं, जो कि नीट के साथ आया होता है और वो टाउन के लोगों को शुक्रिया अदा करता है, जो कि उसने सुनने के लिए आए थे। तभी वहाँ पर जॉर्ज सभी के सवालों का जवाब देता है और अपनी पावर्स को दिखाता है। और यहाँ पर जॉर्ज की बातें सुनने के लिए वहाँ पर न्यूज़ चैनल वाले भी आए होते हैं। और यहाँ पर जॉर्ज अपनी शक्तियों के बारे में बताना चालू करता है कि आखिर कैसे उसके अंदर ये एबिलिटीज आई और कैसे ये काम करती है। लेकिन लोग और भी ज़्यादा जानना चाहते थे और वो लगातार जॉर्ज से सवाल कर रहे थे। अब इतने सारे सवालों से जॉर्ज थक कर गिर जाता है और तभी वहाँ पर आसमान में फिर से वैसी लाइट दिखाई देती है और उसे देखकर वो वापस से बेहोश हो जाता है। और जब जॉर्ज हॉस्पिटल में उठता है तो उसे देखने के लिए लेस, डॉक्टर और नीट तीनों ही आए होते हैं और वहाँ पर डॉक्टर जॉर्ज को बताते हैं कि उसके दिमाग में एक ट्यूमर है जिसकी वजह से उसकी मेंटल पावर्स काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, लेकिन उसके दिमाग के अंदर वो ट्यूमर उसकी जान भी लेता जा रहा था। तब यहाँ पर डॉक्टर जॉर्ज से कहता है कि जॉर्ज के पास अब ज्यादा समय नहीं बचा और तब यहाँ पर जॉर्ज नेट से अपने फर्टिलाइजर फॉर्मूले को अपने खेतों में इस्तेमाल करने को बोलता है, जिसके बाद नेट और डॉक्टर वहाँ से चले जाते हैं और जॉर्ज लेस से माफी माँगता है। और तब यहाँ पर लेस उसे कहती है कि वो उससे काफी ज्यादा प्यार करती है। और अब इसके बाद जॉर्ज के पास डॉक्टर वेलन आते हैं और उससे परमिशन मांगते हैं कि वो उसके ब्रेन को खोलकर उसके ऊपर सर्जरी करना चाहते हैं। और वो जॉर्ज से ये भी कहते हैं कि इसका एक छोटा सा चांस ये भी है कि उसके दिमाग से वो ट्यूब निकाल सकते हैं और शायद जिसके बाद जॉर्ज थोड़ा और भी जी सकता है। लेकिन जॉर्ज ये सब करने से मना कर देता है और उसे कहता है कि वो अपने दिमाग को किसी साइंटिफिक रिसर्च के लिए देना नहीं चाहता। और वो डॉक्टर वेलन से कहता है कि उसके दिमाग के ऊपर रिसर्च करने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि ये उसके ट्यूमर की वजह से नहीं हो रहा है, बल्कि ये तो हमारे इंसानियत के अंदर वो हीरा है जो कि सभी के अंदर है और इसे कोई भी हासिल कर सकता है। लेकिन जॉर्ज के इस जवाब से डॉक्टर वेलन खुश नहीं होते, क्योंकि वो तो उसके दिमाग पर रिसर्च करना चाहते हैं। और इसके बाद बार में हम बीन्स और बाकी सब लोगों को देखते हैं जो कि वहाँ पर जॉर्ज का मजाक उड़ा रहे होते हैं। और वहाँ पर बेंस कह रहा होता है कि मैं तो पहले ही जानता था कि उस आदमी के पास कुछ भी नहीं है, वो तो अभी भी अनपढ़ का अनपढ़ ही है और जो वो शक्तियाँ दिखा रहा था वो भी किसी तरीके का मैजिक ट्रिक है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। अब ये बातें सुनकर वहाँ पे बैठे हुए डॉक्टर बेंस के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और वहाँ पर वो सभी के ऊपर चिल्लाने लगते हैं, क्योंकि वो बेवजह जॉर्ज को नीचे गिराने में लगे थे। और वहाँ पर वो सभी से चिल्लाकर कहते हैं कि तुम जैसे लोग एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिमाग को समझ नहीं पाते हो तो अपना मुँह बंद रखो। और ये कहकर डॉक्टर वहाँ से चले जाते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हॉस्पिटल में जॉर्ज के ऊपर एफबीआई वाले निगरानी रख रहे थे कि वो वहाँ से भाग ना सके, लेकिन तभी वहाँ पर जॉर्ज अपने पास कुछ दवाइयाँ छुपा लेता है और वो वक्त आने पर उन्हें डॉक्टर को खिलाकर वहाँ से भाग निकलने में कामयाब हो जाता है। और अब जब ये खबर थोड़ी देर बाद एफबीआई वाले को पता चलती है कि जॉर्ज वहाँ से भाग गया है तो वो सब लोग जॉर्ज को ढूँढने में लग जाते हैं। और अब यहाँ डॉक्टर जॉर्ज की भाग जाने की खबर एक पुलिस ऑफिसर से सुनते हैं और वो जॉर्ज की मदद करने के लिए पुलिस कार की टायर की हवा निकाल देते हैं ताकि जॉर्ज को भागने के लिए कुछ समय मिल जाए। जिसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि जॉर्ज नीट के घर पर जाता है और उसे अपनी लिखी हुई किताब देता है, जिसके अंदर उसने अपने काफी सारे आइडियाज के बारे में लिखा होता है जो कि नेट की खेती के लिए काम आएँगी। और वहाँ पर वो नेट के गले लग जाता है और जॉर्ज उसे एक आखिरी गुड बाय कहकर वहाँ से चला जाता है। अब यहाँ पर अगली सुबह लेस उठकर देखती है कि जॉर्ज उसके बच्चों के साथ ट्रक को ठीक कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पर लेस के बच्चे काफी ज्यादा दुखी होते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि अब जॉर्ज मरने वाला है। और अब दिन के दौरान एजेंट जैक लेस के घर पर आता है और लेस से जॉर्ज के बारे में पूछताछ करता है, पर यहाँ पर लेस एजेंट जैक से कहती है कि उसने जॉर्ज को नहीं देखा, लेकिन यहाँ पर एजेंट जैक लेस के घर पर जॉर्ज के कुछ औजार देख लेता है और वो समझ जाता है कि जॉर्ज यहाँ पर आया था, लेकिन किस्मत से एजेंट जैक अपने साथी से झूठ बोल देता है कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है, क्योंकि वो भी जान गया था कि अब जॉर्ज के पास थोड़ा सा ही टाइम बचा है। और वो उस समय जॉर्ज को चैन से जीने के लिए देना चाहता है। अब यहाँ पर हम लेस को देखते हैं जो कि जॉर्ज से मिलने जाती है और यहाँ पर वो दोनों काफी अच्छा समय साथ बिताते हैं और यहाँ पर जॉर्ज लेस की बाहों में अपना दम तोड़ देता है और यहाँ पर लेस भी उसे टाइटली हग कर देती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि अगली सुबह लेस प्रोफेसर रिग्नाल्ड के पास जाती है और जॉर्ज की लिखी हुई किताब उसे दे देती है, जिसके अंदर उसने अपने सारे एक्सपेरिमेंट्स के बारे में लिखा होता है। जिसके बाद वो अपने बच्चों को गले लगा लेती है और वो एक साथ जॉर्ज को याद करते हैं और ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।